नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनुज, आप देख रहे हैं Saxena_Technical। आज की इस video में हम बात करेंगे UP SCHOLARSHIP FORM 2022-23 के अंतर्गत अगर आप लोगों ने भी अपना एक नया या फिर आपने अपना एक रिन्यूअल फॉर्म को फिलअप किया है, फॉर्म को फिल करते वक्त आपने कोई भी मिस्टेक कर दी थी और फॉर्म को लॉक कर दिया था, कॉलेज में भी सबमिट कर दिया था, तो ऐसे में वो स्टूडेंट यहाँ पर अपने फॉर्म को किस प्रकार से ऑनलाइन करेक्शन कर पाएंगे। जैसा कि आपको बता दूं, यूपी स्कॉलरशिप के ऑनलाइन करेक्शन स्टार्ट हो गए हैं। यदि आपके फॉर्म में भी किसी भी प्रकार की कोई भी मिस्टेक हो गई थी तो दोस्तों अब आप लोग अपने फॉर्म में करेक्शन कर पाएंगे। सो आज की इस video में आपको बताने वाले हैं कि ऑनलाइन करेक्शन किस प्रकार से करते हैं। उम्मीद पूरी करते हैं कि अगर आप लोग भी ये video कंप्लीट देख लेंगे, आप लोग भी अपने स्कॉलरशिप के फॉर्म का आसानी से करेक्शन कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यूपी स्कॉलरशिप के फॉर्म में करेक्शन करने के लिए आपको अपने पीसी, लैपटॉप, यदि आप लोग अपने फोन से ट्राई करना चाहते हैं तो आप अपने गूगल क्रोम ब्राउजर का यूज कीजिएगा, जहां पे थ्री डॉट पे एक ऑप्शन मिलेगा डेस्कटॉप मोड। उस ऑप्शन पे क्लिक करके आपके सामने जो गूगल है वो कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा। गूगल पे आपको साधारण से टाइप करना है यूपी स्कॉलरशिप। जैसे ही टाइप करेंगे पहले नंबर पे इनकी ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी scholarship dot U P dot G O V dot in. इस वेबसाइट के माध्यम से आप अपने स्कॉलरशिप के फॉर्म को फिलअप किए थे और इसी वेबसाइट के माध्यम से अब आप अपने स्कॉलरशिप फॉर्म में करेक्शन कर पाएंगे। तो इस वेबसाइट का लिंक हम आपको video डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप लोग वहां पे क्लिक करके डायरेक्टली यहां पर आ सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहां पर आना होगा स्टूडेंट वाले ऑप्शन पे, जहां पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। पहला देखने को मिल रहा है फ्रेश स्टूडेंट का और दूसरा मिल रहा है रिन्यूअल का। फ्रेश का मतलब ये होता है जो स्टूडेंट ने इस बार नया फॉर्म को अप्लाई किया था वो स्टूडेंट यहाँ पर अपना फ्रेश फॉर्म को लॉगिन करेंगे, और जो स्टूडेंट यहाँ पर रिन्यूअल यानी इससे पहले आप लोगों ने स्कॉलरशिप उसी पाठ्यक्रम में ले रखी है या फिर आपने फॉर्म को अप्लाई किया था तो वो स्टूडेंट यहाँ पर अपने रिन्यूअल फॉर्म में लॉगिन करेंगे। अब आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं फ्रेश कैंडिडेट में भी और रिन्यूअल में भी। तो आप लोगों को बता दें पहला ऑप्शन है प्री मैट्रिक स्टूडेंट लॉगिन, इसमें होते हैं नाइन्थ और टेंथ के स्टूडेंट, और यहाँ पे इंटरमीडिएट स्टूडेंट लॉगिन, इसमें आते हैं फर्स्ट ईयर इंटर के स्टूडेंट। और यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है post matric other than intermediate student login, तो इसमें दोस्तों आते हैं UG, PG, diploma, technical diploma, medical diploma, all student यहाँ पर थर्ड वाले ऑप्शन में आते हैं। और इसके नीचे आपको एक चौथा ऑप्शन देखने को मिल रहा है post matric other state student login. तो इसमें जैसा कि वो स्टूडेंट है जो स्टूडेंट यूपी के निवासी हैं और यूपी के बाहर स्टडी कर रहे थे, उन स्टूडेंट ने यहाँ पर अप्लाई किया था इस फॉर्म को, तो वो यहाँ पर चौथे नंबर पे आते हैं।
तो फाइनली मैं यहाँ पर इंटर से ऊपर के फॉर्म को लॉगिन करके आप लोगों को दिखाता हूँ, उसका स्टेटस भी आप लोगों को यहाँ पर लाइव दिखाऊंगा। तो मैं यहाँ पर post matric other than intermediate student login करूंगा, चाहे आप लोग फ्रेश हो या फिर रिन्यूअल हो। तीसरे नंबर वाले ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करके अपने फॉर्म को लॉगिन करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का लॉगिन इन्फो ओपन होके आएगा। यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, सेशन आपका 22-23 वाला होना चाहिए। यहाँ पे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे आप अपना पासवर्ड जो आपने फॉर्म को फिल करते वक्त बनाया था, यदि आप लोग पासवर्ड भूल गए तो फॉरगेट पासवर्ड यहाँ से कर सकते हैं। और फॉरगेट पासवर्ड किस प्रकार से करते हैं इस पे भी मैंने ऑलरेडी कंप्लीट video बना रखी है, उसका आई बटन पे लिंक दे दूंगा। यदि आप लोग भी अपने पासवर्ड को भूल गए या फिर आपने अपने किसी साइबर कैफे पे कराया था, वो कैफे बंद हो गया या फिर आपके घर से काफ़ी दूर है, तो आप अपना पासवर्ड को पुनः प्राप्त कर सकते हैं। तो वो वाली वीडियो अवश्य देखिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिलअप करना है, सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। सबमिट करने के बाद हमारा जो फॉर्म है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और जैसे कि मैंने बताया था, स्कॉलरशिप फॉर्म को जब आप कंप्लीट करेंगे, फाइनल सबमिट करेंगे, कॉलेज से वेरीफाई होगा, तो आपको सेवन स्टेप है। यहाँ पर जो ग्रीन है ये सारी ग्रीन देखने को मिलेंगी और साथ में सारे ऑप्शन पे टिक देखने को मिल रहा है। अब आप लोग को यहाँ पे बता दें, आप अपने फॉर्म का स्टेटस चेक करने के लिए आपको यहाँ पर चेक करंट स्टेटस इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपका जो भी फॉर्म का स्टेटस होगा इस समय का, वो आपके सामने यहाँ पर शो हो जाएगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप लोग यहाँ पर देखिएगा, ये दशमोत्तर छात्रवृत्ति के लिए फॉर्म अप्लाई किया है, सेशन देखिएगा 22-23 का है और मैंने अभी इसे निकाला है। तो इस तो फाइनली आज की आप लोगों को यहाँ पर डेट देखने को मिल रही है 20/1/2023। साथ में दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, आज ही के दिन video शूट कर रहा हूँ, डेट और टाइम आपके सामने यहाँ पर शो कर दिया है। इसके बाद आपको एक कॉलेज का नाम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। साथ में दोस्तों आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन संख्या होगा जो कि मैंने यहाँ पर हाइड कर रखा है। इसके बाद यहाँ पर आपका फॉर्म का कैटेगरी होगी, आप रिन्यूअल का फॉर्म है या फिर फ्रेश है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। आपकी जाति होगी, आपका नाम होगा, फादर नेम होगा, मदर नेम होगा, डेट ऑफ बर्थ होगी, ये सारी इन्फॉर्मेशन होगी। साथ में आपने किस पाठ्यक्रम में अप्लाई किया था वो पाठ्यक्रम का नाम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये बैचलर ऑफ एजुकेशन का है, जैसा कि बीएड के स्टूडेंट का है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया था, फाइनल कंप्लीट हो चुका है 8/11/2022 को। कॉलेज ने भी वेरीफाई कर दिया था 15/11/2022 को। बैंक की तरफ से भी ये फॉर्म वेरीफाई हो चुका है, लेकिन इसमें ऑब्जेक्शन कहाँ पर लगा है आप लोग यहाँ पर देखिएगा, RESULT NOT DECLARED। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जब इनने फॉर्म को अप्लाई किया था उस टाइम एमजेपीआरयू रोहिलखंड यूनिवर्सिटी बरेली की तरफ से बीएड का रिजल्ट जारी नहीं हुआ था। उस टाइम इन्होंने फॉर्म को अप्लाई कर दिया था, कॉलेज में भी सबमिट कर दिया था। लेकिन अब ये ऑब्जेक्शन में आया है कि आप अपना रिजल्ट डिक्लेयर करके अपना यहाँ पर रिजल्ट की इंफॉर्मेशन को फिलअप करें।
और इसके बाद आपको यहाँ पर दूसरा ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इनरोलमेंट नंबर, रोल नंबर, नाम, नंबर, नंबर मिसमैच, ये सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। तो आप लोग इन सारे ऑप्शन को अपना करेक्ट कर सकते हैं। तो किस प्रकार से करेक्शन करना है इसके बारे में आप लोग यहाँ पे समझिएगा। आपको अपने फॉर्म में वहीं पर आना है, जैसा कि मैं आ चुका हूँ होम पेज पे, और यहाँ पर हमें एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, आवेदन पत्र को संशोधन करें। आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और ध्यान देने वाली बात यह है कि यदि आपके फॉर्म में कोई प्रॉब्लम होगी तभी आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, अन्यथा आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा यदि आपका फॉर्म सही होगा तो। तो फाइनली इस ऑप्शन में यहाँ पर RESULT NOT DECLARE किया गया था, तो अब रिजल्ट जारी हो गया है। तो मैं यहाँ पर इस रिजल्ट की इंफॉर्मेशन फिलअप करूंगा। तो उसके लिए यहाँ पर आवेदन पत्र को संशोधन करें, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। और क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने फॉर्म कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और आपकी इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी। आपके फॉर्म में क्या ऑब्जेक्शन आया है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके बाद आपको यहाँ पर अभिभावक का आय प्रमाण पत्र की इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी, जो कि आप लोग चेंज नहीं कर सकते हैं, जो आपका लगा है वही रहेगा। इसके बाद और थोड़ा नीचे आएंगे तो आपको और सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर देखने को मिल रही होंगी, जैसा कि बैंक इंफॉर्मेशन और नॉन रिफंडेबल फी, ये सारी डिटेल देखने को मिल रही है। लेकिन आप लोग एडिट केवल एक ही ऑप्शन कर सकते हैं, गत वर्ष का परीक्षा फल, जो कि अब आपको यहाँ पर पास करना है। इससे पहले हमने जो फॉर्म को अप्लाई किया था उसमें RESULT NOT DECLARE किया था, क्योंकि हमारा रिजल्ट नहीं आया था। अब हमारा रिजल्ट आ चुका है, तो हम यहाँ पर इसे पास करेंगे और यहाँ पे वार्षिक परीक्षा प्रणाली रखेंगे, जो भी हमारी प्रणाली है और एस जे पी है या फिर सी जे पी है या फिर वार्षिक अंक है, जो भी हमारा है वो हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। हमारा प्राप्तांक कितना था, पूर्णांक कितना था और यहाँ पे हमारी जो परसेंटेज थी वो यहाँ पर क्या है। साथ में हमारे यूपी बोर्ड, साथ में दोस्तों विश्वविद्यालय का पंजी क्रमांक नंबर हमें यहाँ पर फिलअप करना है। और इसके बाद जो कैप्चा देखने को मिल रहा है बिल्कुल सेम हमें यहाँ पर फिलअप करना है और सबमिट वाले बटन पे हमें क्लिक कर देना है। और सबमिट करने के बाद हमारा जो फॉर्म है वो यहाँ पर सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको सबसे नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, संस्था में जमा करने हेतु आवेदन पत्र पर प्रिंट करें। तो आप लोग उस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपने फॉर्म का प्रिंट आउट निकालिएगा। और दोस्तों प्रिंट आउट निकालने के बाद आप अपने फॉर्म का एक स्टेटस का भी प्रिंट आउट निकालिएगा और ये दोनों प्रिंट आउट निकालिएगा। और आपका जो भी रिजल्ट है not declare किया गया था वो उसका भी आप लोग प्रिंट आउट निकलवा के तीनों फॉर्म को अपने कॉलेज में जाके दो साइड में हार्ड कॉपी को सबमिट करेंगे। और जब भी आप अपनी हार्ड कॉपी कॉलेज में जाके सबमिट करेंगे उसके बाद कॉलेज वेरीफाई कर देगा और कॉलेज वेरीफाई करने के बाद आपका डिस्ट्रिक्ट से भी वेरीफाई ये फॉर्म हो जाएगा और आपका रिजल्ट यहाँ पर चढ़ जाएगा। रिजल्ट चढ़ने के बाद दोस्तों आपका जो भी फॉर्म का स्टेटस है ये यहाँ पर सही हो जाएगा और आपका यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट से भी वेरीफाई हो जाएगा और उसके बाद आपकी जो स्कॉलरशिप कमेटी पे रह जाएगा, जहां से आपको स्कॉलरशिप प्राप्त होती है, ये वहां तक फॉर्म आपका पहुंच जाएगा और आपकी इन्फॉर्मेशन सारी सही पाई जाती है और आपको स्कॉलरशिप के पात्र हैं तो आपके भी बैंक अकाउंट में स्कॉलरशिप ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। सो I hope आज की इस video में मैंने कंप्लीट जानकारी दे दी है कि किस प्रकार से यूपी स्कॉलरशिप के फॉर्म 2022-23 के अंतर्गत जिन स्टूडेंट ने अप्लाई किए हैं और जिन स्टूडेंट के यहाँ पर मिस्टेक हो गई है फॉर्म में, वो किस प्रकार से अपने फॉर्म का करेक्शन कर पाएंगे। चाहे आप लोग एक फ्रेश स्टूडेंट हो, चाहे आप लोग एक रिन्यूअल हो, सारे स्टूडेंट यहाँ पर आवेदन को करेक्शन कर सकते हैं। चाहे आप लोग first year, inter, UG, PG, technical diploma, medical diploma किसी भी ईयर के स्टूडेंट क्यों ना हो। उम्मीद पूरी करते हैं कि ये video आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई हो। पसंद आई हो video को लाइक करो, अपने अदर फ्रेंड के साथ शेयर करो। यदि आपके मन में ऑनलाइन करेक्शन से रिलेटिव कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, हम आपको वहां पे 100% रिप्लाई देंगे। इस video में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।